प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel RP Study में। तो जो भी विद्यार्थी Bstc एग्जाम 2025 की तैयारी कर रहा है साथियों, Bstc एग्जाम 2025 की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों के लिए ये क्लास बड़ी इंपॉर्टेंट है। क्लास को ध्यान से पूरा देखना है और लास्ट में दोस्तों कमेंट करना कितने प्रश्न आपके सही होते हैं। दोस्तों आज हम Bstc एग्जाम 2025 का पूरा अपन rajsthan gk कवर करने वाले हैं। जो भी आपका rajsthan gk में इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो अपन एक ही क्लास में कवर करने वाले। और ये क्लास दोस्तों लगभग आपकी लंबी रहने वाली, इसमें अपन पूरे 500 प्रश्न पढ़ेंगे। अपन क्या करेंगे पूरे दोस्तों rajsthan gk के 500 टॉप मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं। तो इस क्लास को आपको पूरा देखना, अगर आप इस क्लास को पूरा देख लेते हो ना तो आपका Bstc एग्जाम में rajsthan GK का पूरा सुपड़ा साफ है। इससे बाहर आपका rajsthan GK नहीं आने वाला है, इसलिए इस क्लास को आप पूरा देखिए और लास्ट में कमेंट कीजिए कितने प्रश्न आपके सही होते हैं। तो चलिए विद्यार्थियों क्लास का शुभारंभ करते हैं। क्लास का पहला प्रश्न देखिए, डॉक्टर सी वी रमन ने राजस्थान के किस शहर को गौरव के द्वीप कहा है? मतलब दोस्तों आइसलैंड ऑफ गैलोरी का है, ठीक है। अजमेर को, उदयपुर को, जयपुर का, कोटा को। काफी अच्छा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा है दोस्तों। आपसे पूछे एग्जाम में गौरव के द्वीप, या दोस्तों आपसे पूछे कि आइसलैंड ऑफ गैलोरी किससे कहते हैं, तो आपको कमेंट करना है कि इसका सही उत्तर क्या रहेगा। देखो साथ में सभी कमेंट करेंगे तभी काम आने वाला है, ठीक है। साथ में आपका कमेंट आना चाहिए। और यहाँ पर अगर सही उत्तर की बात की जाए तो आपका जयपुर रहेगा। दोस्तों जयपुर को क्या बोला है? रंगश्री के द्वीप का है, आइसलैंड ऑफ गैलोरी का है और गौरव के द्वीप का है। मतलब ऑप्शन नंबर सी आपका राइट है, जयपुर, ठीक है। अगला सवाल क्या पूछा आपसे, राजस्थान स्थापना दिवस कब मनाते हैं? राजस्थान स्थापना दिवस का पूछा आपसे, राजस्थान दिवस पूछा आपसे तेईस मार्च, तीस मार्च, तीन मार्च या दोस्तों इकतीस मार्च को। देखो प्रश्न दो टाइप से आता है, एक प्रश्न पूछते हैं राजस्थान दिवस कब मनाते हैं, तो एक ही बात है दोस्तों, राजस्थान दिवस प्रतिवर्ष तीस मार्च को मनाते हैं। राजस्थान दिवस कब मनाते हैं? प्रतिवर्ष तीस मार्च को मनाते हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका सही है, जो भी बी कमेंट करा बी ऑप्शन आपका सही रहेगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला सवाल क्या पूछा है, राजस्थानी भाषा दिवस कब मनाते हैं? आपने बता दिया राजस्थान दिवस तीस मार्च को मनाते हैं। तो बताओ दोस्तों राजस्थानी भाषा दिवस है ये कब मनाया जाता है? इक्कीस जनवरी को, तीस मार्च को, इक्कीस मार्च को या दोस्तों इक्कीस फरवरी को। तो देखो राजस्थानी भाषा की बात की जाए तो राजस्थानी भाषा दिवस आपका इक्कीस फरवरी को मनाते हैं। राजस्थानी भाषा दिवस कब मनाते हैं दोस्तों? इक्कीस फरवरी को मनाते हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। यहाँ पर कौन सा ऑप्शन आपका राइट रहेगा दोस्तों? डी ऑप्शन आपका सही रहेगा। लीजिए अगला सवाल, अठारह सौ ईस्वी में किस विद्वान ने प्रथम बार वर्तमान राजस्थान क्षेत्र के लिए राजपूताना शब्द का प्रयोग किया था? अब देखो अभी जिस, जिसे अपन राजस्थान बोलते हैं, अभी जो क्या है अपना राजस्थान है दोस्तों। दोस्तों इसको है ना अठारह सौ ईस्वी में, अठारह सौ ईस्वी में दोस्तों इस भूभाग को राजपूताना नाम का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था?
ठीक है, राजपूताना शब्द का पूछे आप सर्वप्रथम प्रयोगकर्ता कौन था? तो देखिए colonel Tod, George Thomas, Max Muller या दोस्तों आपका वी एस सिम्थ। तो ठीक है, राजपूताना का पूछे तो, तो कौन सा आएगा? तो आएगा जॉर्ज थॉमस। क्या आएगा? जॉर्ज थॉमस ऑप्शन आपका राइट रहेगा। ठीक है, जो भी यहाँ पर बी कमेंट करा कौन सा ऑप्शन आपका सही रहेगा? बी ऑप्शन आपका सही रहेगा। लीजिए अगला सवाल आपके सामने, राजस्थान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? देखो राजस्थान शब्द का पूछे आपसे, राजस्थान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोगकर्ता कौन था आपका? George Thomas, colonel James Tod, G S हो जाए दोस्तों आपका वी एस सिंह। तो बताओ भाई राजस्थान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? वो आपका कौन था दोस्तों? Colonel James Tod. कौन दोस्तों आपका? Colonel James Tod. Rajasthan के इतिहास का पितामह, इसे क्या बोलते हैं दोस्तों? राजस्थान के इतिहास का जनक भी कहते हैं। मतलब ऑप्शन नंबर क्या रहेगा? बी आपका सही है। जो भी आप में से बी कमेंट करा, बी ऑप्शन आपका सही रहेगा। ठीक है विद्यार्थियों, आगे बढ़े। लीजिए अगला सवाल क्या पूछा है, राजस्थान का कौन सा जिला डांग की रानी कहलाता है? डांग की रानी पूछा, बताओ। सभी विद्यार्थी कमेंट करेंगे कि राजस्थान का कौन सा जिला डांग की रानी कहलाता है। अब देखो अगर डांग क्षेत्र की बात करें कि राजस्थान के, राजस्थान का डांग क्षेत्र है, इसमें कौन कौन से जिले आते हैं? तो इसमें एक तो आता है आपका धौलपुर। कौन सा जिला आता है? धौलपुर आता है। और साथ में कौन आता है? साथ में करौली आती है। साथ में कौन आती है? करौली आती है। ठीक है, देखो अगर डांग के राजा का पूछे, डांग का राजा है वो आपका धौलपुर, तो क्या है दोस्तों? डांग का राजा है। और डांग की रानी पूछे आपसे तो डांग की रानी करौली है। ठीक है, ये बात ध्यान में रखनी है। और यहाँ पर पूछा है कि डांग की रानी किससे कहते हैं, तो वो करौली है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। आप में से जो भी बी कमेंट करा, बी ऑप्शन आपका सही रहेगा। ठीक है, और इस क्लास की पीडीएफ की बात करूं मैं, किस क्लास की पीडीएफ कहाँ मिलेगी, तो इस क्लास की दोस्तों पीडीएफ मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल आर पे स्टडी में। ठीक है, टेलीग्राम को ज्वाइन करो लिंक से और वहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। अगला सवाल एक ही, घंटियों का शहर किसे कहते हैं? बताओ भाई, राजस्थान में आपका घंटियों का शहर कौन सा, कमेंट करना है। राजस्थान में आपका घंटियों का शहर कौन सा है दोस्तों? आपका सिटी ऑफ बेल कौन सा है? तो झालरापाटन है, ब्यावर है, खानपुर है और दोस्तों आपका चंद्रावती है। तो देखो झालरापाटन आपका झालावाड़ में, झालरापाटन कहां पर है आपका दोस्तों? ये आपका झालावाड़ में है। इसे दोस्तों क्या बोलते हैं? इसे घंटियों का शहर बोलते हैं। ठीक है, इसे क्या बोलते हैं? सिटी ऑफ बेल बोलते हैं विद्यार्थियों। ऑप्शन ए आपका राइट रहेगा। ठीक है, अगर पूछे सफेद शहर, राजस्थान की व्हाइट सिटी पूछे, सफेद शहर कौन सा है राजस्थान का, तो राजस्थान का सफेद शहर आपका उदयपुर है। उदयपुर के आप कहीं क्या करना, सबसे ऊपर जाना, बिल्कुल चोटी है वहां पर, और फिर उदयपुर शहर को देखना, सारे घर कैसे बने हुए हैं, सारे घर का रंग सफेद है। ठीक है, तो व्हाइट सिटी तो उदयपुर है और आपका घंटियों का शहर है वो आपका झालरापाटन है। लीजिए अगला सवाल क्या पूछा है, राजस्थान का क्षेत्रफल भारतीय कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? अब देखो 100 परसेंट क्या है आपका भारत है, उसमें से आपको बताना है कि 100 में से राजस्थान कितने परसेंट भूभाग पर फैला हुआ है। दस पॉइंट पैंतालीस, नौ, दस, एक चालीस पॉइंट ग्यारह पॉइंट पचास या पंद्रह प्रतिशत। तो देखो आपका दस पॉइंट यहाँ पर इकतालीस बोलो या पैंतालीस बोलो, ठीक है। दोस्तों अगर आप राजस्थान की बात करें तो 100 में से दोस्तों आपका राजस्थान कितने भूभाग पर फैला हुआ है? दस पॉइंट पैंतालीस परसेंट भूभाग पर क्या है अपना राजस्थान फैला हुआ है, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है, ए ऑप्शन आपका राइट है, जो भी ऑप्शन है कमेंट करा सही रहेगा। अगला सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट आपसे पूछा है, मिलान करनी है। क्या करनी है आपको यहाँ पर दोस्तों? मिलान करनी है कि सुमेलित कीजिए। यहाँ पर प्राचीन क्षेत्र है और यहाँ पर आपका आधुनिक जिले हैं, ठीक है। प्राचीन को भी क्या करना आपको आधुनिक में मिलाना है, ठीक है। जो प्राचीन समय में थे अभी आधुनिक जो नए बढ़े उसको क्या करना आपको आपस में सुमेलित करना है। तो लीजिए दोस्तों बिल्कुल यहाँ पर मिलान करते हैं अपन। पहला आपका है अनंत गोचर, तो ये दोस्तों बिल्कुल सीकर को कहते थे। ये आपका किसका है? सीकर का है। लिखो पहले फॉर, लिख दिया फॉर। उसके बाद अगर स्वर्णगिरी की बात करें, स्वर्णगिरी आपका जालोर जिला, जालोर को क्या बोलते हैं? स्वर्णगिरी बोलते हैं। लिखो यहाँ पर तीन, लिख दिया तीन। उसके बाद दोस्तों कांठल की बात करें तो कांठल आपका प्रतापगढ़, कांठल किसे बोलते हैं? प्रतापगढ़। यहाँ माही नदी का किनारा कांठल कहलाता है। और अर्बुद आपका सिरोही, ठीक है। मतलब चार तीन दो एक, चार तीन दो एक किसमें है दोस्तों आपके? चार तीन दो एक ऑप्शन ए में है। मतलब सही उत्तर क्या रहेगा आपका? ऑप्शन ए आपका सही रहेगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही रहेगा। लीजिए अगला सवाल, सूर्यनगरी किसका नाम है? सन सिटी सूर्यनगरी, बताओ भाई। राजस्थान में अगर पूछे सूर्यनगरी कौन सी है वो आपको बताना है। जयपुर, जैसलमेर, बाड़मेर या जोधपुर, बताओ भाई। राजस्थान की सूर्यनगरी पूछा आपसे तो सूर्यनगरी देखिए, सूर्यनगरी है, नीली नगरी है आपसे पूछे। सूर्यनगरी ऐसे क्या बोलते हैं? इसे नीली नगरी भी बोलते हैं, है ना, ब्लू सिटी भी बोलते हैं दोस्तों। किसको? जोधपुर को। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट है। कौन सा ऑप्शन आपका राइट रहेगा दोस्तों? डी ऑप्शन आपका राइट रहेगा। लीजिए आगे बढ़े दोस्तों, अगला प्रश्न क्या पूछा आपसे, राजस्थान की स्थलीय सीमाएं कितने किलोमीटर लंबी है? राजस्थान की जो स्थलीय सीमा है उसकी लंबाई पूछी आपसे एक हजार सत्तर किलोमीटर किलोमीटर है, ठीक है, एक हजार सत्तर किलोमीटर। यहाँ दोस्तों आठ सौ उनसत्तर किलोमीटर, आठ सौ छब्बीस किलोमीटर, यहाँ दोस्तों पांच हजार नौ सौ बीस किलोमीटर। बताओ भाई राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है, वो आपको यहाँ पर कमेंट करना है। बहुत ही प्यारा प्रश्न है आपका। तो यहाँ पर क्या रहेगा? पांच हजार नौ सौ बीस किलोमीटर। यह क्या है दोस्तों? राजस्थान की बिल्कुल कुल स्थलीय सीमा की लंबाई है, ठीक है। आपसे पूछे राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितनी है, तो राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो कितनी है आपकी? एक हजार सत्तर है। यह क्या है दोस्तों? राजस्थान की अंतरराष्ट्रीय सीमा की लंबाई है, ठीक है। ये तो अंतरराष्ट्रीय है और स्थलीय सीमा है वो आपकी 5920 है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। लीजिए अगला सवाल क्या पूछा है, राजस्थान की पाकिस्तान के साथ अंतरराष्ट्रीय सीमा की कुल लंबाई कितनी है? अब देखो अगर राजस्थान की बात करें तो राजस्थान की सीमा दोस्तों किससे लगती है? पाकिस्तान से लगती है, है ना। तो दोस्तों बताओ इसकी सीमा है वो कितने आ, किलोमीटर लगती है? एक हजार बीस किलोमीटर, एक हजार सत्तर, ग्यारह सौ बीस या ग्यारह सौ सत्तर। सिंपल क्वेश्चन है, फटाफट कमेंट करेंगे कौन सा ऑप्शन आपका राइट है। बिल्कुल दोस्तों अपने अभी बात हुई थी कि राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा वो कितनी है, वो आपकी एक हजार सत्तर किलोमीटर है। ये किससे लगती है? या पाकिस्तान से लगती है। ये दोस्तों किससे लगती है? पाकिस्तान के साथ में लगती है। इसे दोस्तों क्या बोलते हैं? इसे इसे रेड क्लिफ रेखा भी कहते हैं। इसे दोस्तों क्या बोलते हैं? इसे रेड क्लिफ रेखा भी बोलते हैं। आपसे पूछा एग्जाम में कि रेड क्लिफ रेखा की लंबाई कितनी है, तो कितनी होगी? एक हजार और सत्तर किलोमीटर, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या रहेगा? ऑप्शन बी आपका सही है। आप में से अगर कोई भी बी कमेंट करा है तो बी ऑप्शन आपका सही है। दोस्तों साथ में कमेंट और काउंट जरूर कीजिए ताकि मालूम पड़े भाई आपकी तैयारी कैसी, आपने कितना कुछ पढ़ रखा है, ठीक है। लीजिए अगला सवाल क्या पूछा है, राजस्थान का सबसे निकट बंदरगाह कौन सा है? राजस्थान के सबसे सर्वाधिक निकट है बंदरगाह है, उस बंदरगाह का नाम बताइए फटाफट। जामनगर है, मुंबई है, ओखा और कांडला। तो राजस्थान के सर्वाधिक निकट बंदरगाह है वो कांडला बंदरगाह है। कौन सा बंदरगाह है दोस्तों? वो बिल्कुल आपका कांडला बंदरगाह है। ये क्या है दोस्तों? राजस्थान का सर्वाधिक निकट बंदरगाह है, ठीक है। बिल्कुल जो भी ऑप्शन डी कमेंट कर रहा है डी ऑप्शन आपका सही है, ठीक है, डी ऑप्शन आपका सही रहेगा। लीजिए अगला सवाल क्या पूछा है, दशहरे पर्व पर किस वृक्ष की पूजा करते हैं? दशहरे और रहना अपन किस वृक्ष की पूजा करते हैं आपको बताना है। डाक की, पीपल की, खेजड़ी की या अशोक की। देखो इसमें आपकी भूगोल है, कला संस्कृति है, इतिहास है, सारी बातें पढ़ने वाले, राज्य व्यवस्था वगैरह सब आएगी, ठीक है। तो उस क्लास को मिस मत करना आप। और बताओ कि दशहरे पर किस वृक्ष की पूजा करते हैं। अगर आप में से कोई भी विद्यार्थी Bstc एग्जाम 2025 का कोर्स लेना चाहता है, आपको भाई मुझे तो पूरा कोर्स चाहिए सभी विषयों का, तो कोर्स मिलेगा आपको आरपी स्टडी ऐप पर। अभी देखो ऑफर भी चल रहा है, ठीक है। आरपी स्टडी ऐप का नाम है, लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, लिंक से ऐप को डाउनलोड कर दो और वहां से आप कोर्स लेकर अच्छे तरीके से पढ़ाई कीजिए, हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन होगा। हर बार दोस्तों हमारे यहाँ से क्या है, कम से कम अगर बात करें, कम से कम लेके चलें तो यहाँ पर बिल्कुल सात, सात से आठ हजार बच्चे क्या है वो आपके आरपी स्टडी ऐप से निकलते हैं विद्यार्थियों, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। अब बताओ दशहरे पर किस वृक्ष की पूजा करते हैं, फटाफट कमेंट करेंगे साथियों। दशहरे के पर्व पर किस वृक्ष की पूजा करते हैं आपसे पूछे एग्जाम में, तो यहाँ पर आएगा खेजड़ी। क्या आएगा? खेजड़ी। खेजड़ी क्या है दोस्तों? आपका राजस्थान का गौरव है। खेजड़ी क्या है दोस्तों? आपका राजस्थान का गौरव कहलाती है खेजड़ी, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या रहेगा? सी सही रहेगा। अगला बताओ क्या पूछा है, निम्न में से किस जिले को लकड़ी की पहाड़ी, ठीक है ना, लकड़ी की पहाड़ी और घाटियों की भूमि के रूप में जानते हैं? अब देखो लकड़ी की पहाड़ी और दोस्तों घाटियों की भूमि है ना, वो किस जिले को बोलते हैं? बारा को, झालावाड़ को, डूंगरपुर को या बांसवाड़ा को? फटाफट कमेंट करेंगे दोस्तों। तो यहाँ पर क्या आएगा? बिल्कुल आपका वो आएगा बारा जिला। दोस्तों इसे क्या बोलते हैं? लकड़ी की पहाड़ी और घाटियों की भूमि कहते हैं बारा को। क्या आएगा? बारह ऑप्शन आपका राइट रहेगा, ठीक है। अगला बताओ क्या पूछा, मिलान करनी है। यहाँ पर दोस्तों क्या करना आपको, मिलान करनी है। ऑप्शन दे रखे हैं सारे, इसको क्या करनी है आपको, कोड शब्द को मिलाना है। एक तरफ पहाड़ियां हैं, एक तरफ जिला है, कि कौन सी पहाड़ियां है वो किस जिले में है, ठीक है। तो पहले अपन पहाड़ी की बात करें, वो पहाड़ी है आपकी छप्पन की पहाड़ी। अगर छप्पन की पहाड़ी की दोस्तों बात करें, छप्पन की पहाड़ी है वो आपकी कहाँ पर है? वो आपकी सिवाना में, सिवाना अभी बालोतरा में, ठीक है। अभी सिवाना कहाँ पर दोस्तों आपका? अभी सिवाना बालोतरा में। और आपसे पूछें कि छप्पन की पहाड़ी पूछे, छप्पन के पहाड़ अलग है, छप्पन के मैदान अलग है, ठीक है। छप्पन की पहाड़ी है वो आपकी सिवाना में है दोस्तों, सिवाना आपका बालोतरा में है। उसके बाद अगर गिरवा की पहाड़ी की बात की जाए तो गिरवा की पहाड़ी आपकी उदयपुर क्षेत्र में है। उसके बाद छप्पन के मैदान की बात की जाए तो छप्पन के मैदान आपके बांसवाड़ा डूंगरपुर में है विद्यार्थियों। और बालों का तो मुख्य क्षेत्र है वो आपका जैसलमेर बाड़मेर है, ठीक है। मतलब ऑप्शन बी आपका सही है। यहाँ पर सही उत्तर क्या रहेगा? बी ऑप्शन आपका सही है। यहाँ पर क्या होगा? बी ऑप्शन आपका सही रहेगा, ठीक है। अगला प्रश्न आपके सामने, आंकल काष्ठ जीवाश्म पार्क राजस्थान के किस जिले में स्थित है? दोस्तों आपसे पूछा आंकल जीवाश्म पार्क है ये राजस्थान के कौन से जिले में? ठीक है, बीकानेर में है, अजमेर में, जोधपुर में या जैसलमेर? बताओ भाई। आंकल वुड फासिल पार्क पूछे, आंकल काष्ठ जीवाश्म पार्क पूछे, एक ही बात है। ये अगर पार्क का पूछ ले एग्जाम में तो ये कहाँ पर है आपका? जैसलमेर में। ये कहाँ पर दोस्तों आपके जैसलमेर से सत्रह किलोमीटर दूर है विद्यार्थियों, ठीक है। बिल्कुल कहाँ पर है आपका? आंकल में। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट रहेगा। जो भी ऑप्शन डी कमेंट करा शानदार। लीजिए अगला सवाल क्या पूछा है, चंद्राकार बालू का स्तूप को क्या कहते हैं? अब देखो दोस्तों चंद्राकार जो बालू का स्तूप होते हैं उनको क्या कहते हैं, वो आपको यहाँ पर कमेंट करना है। सीप, बरखान, लूनेट या दोस्तों सर्वर कापीज। तो देखो दोस्तों आपसे पूछे एग्जाम में चंद्राकार बालू का स्तूप क्या बोलते हैं, उसे बरखान कहते हैं। उसे दोस्तों क्या बोलते हैं? उसे बरखान कहते हैं। बी ऑप्शन आपका सही है, ठीक है। पलाया जिले राजस्थान के किस भौगोलिक अंचल में पाई जाती है? अब देखो पूछे आपसे पलाया जिले हैं ये आपके क्या होती है? अस्थायी होती है। ये क्या होती है दोस्तों आपकी अस्थायी होती है, ठीक है, अस्थायी होती है, इसे पलाया जिले बोलते हैं। दोस्तों ये सर्वाधिक पूछे आपसे एग्जाम में कि किस भौगोलिक अंचल में मिलती है? अरावली पर्वतमाला में, थार के मरुस्थल में, हड़ौती के पठार में, आपकी पूरी मैदानों में। तो देखो अगर पलाया जिले का पूछे तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन आपका सही है? थार के मरुस्थल में मिलती है। दोस्तों पलाया जिले सर्वाधिक कहाँ मिलती है? ये आपकी बिल्कुल थार के मरुस्थल में सर्वाधिक मिलती है। ऑप्शन बी आपका सही है। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा है, राजस्थान में द्वितीय सर्वोच्च चोटी कौन सी है? राजस्थान की प्रथम पूछे आपसे, प्रथम वाला पुराना हो गया सवाल। राजस्थान की प्रथम ऊंची चोटी वो आपकी गुरु शिखर है। कौन सी है दोस्तों आपकी? गुरु शिखर है। कहाँ पर है? सिरोही में। कहाँ पर है वो चोटी दोस्तों आपकी? सिरोही में है। ऊंचाई पूछे आपसे सत्रह सौ बाईस मीटर है इसकी ऊंचाई है। इसकी ऊंचाई कितनी है? सत्रह सौ बाईस मीटर ये ऊंची है विद्यार्थियों, ठीक है। अब बताओ दूसरी पूछिए, दूसरी द्वितीय ऊंची चोटी कौन सी है? तो वो आपकी शेर है। और शेर भी कहाँ पर है चोटी? ये शेर चोटी भी आपकी सिरोही में ही है, ठीक है। दोनों चोटियां कहाँ पर है? सिरोही में। फर्स्ट गुरु शिखर है और द्वितीय आपकी शेर है। शेर की ऊंचाई पूछे एग्जाम में तो पंद्रह सौ संतानवे मीटर ऊंची है। ये कितनी दोस्तों ऊंची है? पंद्रह सौ संतानवे मीटर, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट है। लीजिए अगला सवाल आपके सामने मिलान करनी है। क्या करना है आपको यहाँ पर? सुमेलित करना है। सूची एक को सूची दो से क्या करना है? सूची दो को मिलाना है विद्यार्थियों। एक तरफ क्या है? प्रदेश और एक तरफ पहाड़ियां हैं कि भाई कौन सी पहाड़ी कहाँ पर है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलान करते हैं। आपका पहली अरावली पर्वतमाला की बात की जाए कि अरावली प्रदेश की कौन सी उत्तरी अरावली की चोटी कौन सी है? तो देखो उत्तरी अरावली की रघुनाथगढ़, ये चोटी कहाँ पर आती है? ये आपकी उत्तरी अरावली में आती है विद्यार्थियों, ठीक है। तो लिखो यहाँ पर पहले चार लिख दिया। उसके बाद मध्य अरावली की चोटी कौन सी है? वो आपकी टोडगढ़ है। मध्य अरावली की चोटी आपकी टोडगढ़ है विद्यार्थियों। उसके बाद दोस्तों अगर दक्षिणी अरावली की बात करें तो वो आपकी दिलवाड़ा है। लिखो यहाँ पर थ्री। कौन सा बच्चा अभी अरुणाचल प्रदेश की वो आपकी सतूर है। मतलब चार एक तीन दो, चार एक तीन दो ऑप्शन सी में, मतलब सही उत्तर क्या रहेगा आपका? सी ऑप्शन आपका सही है, ठीक है ना। सी ऑप्शन आपका सही रहेगा। लीजिए अगला सवाल आपके सामने, नागपहाड़ राजस्थान के कौन से जिले में है? देखो नागपहाड़ बहुत ही फेमस है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट कमेंट कीजिए। नागपहाड़ है ये राजस्थान के जिले में आता है। नागपहाड़ कहाँ पर है आपका? जयपुर में, अलवर में, अजमेर में या भरतपुर? बताओ भाई नागपहाड़ कहाँ पर है? ये नागपहाड़ आपका अजमेर में। नागपहाड़ किस जिले में दोस्तों आपका आता है? ये आपका आता है अजमेर में। नागपहाड़ कहाँ पर है? अजमेर जिले में है। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका राइट है। जो भी यहाँ पर सी कमेंट करा सी ऑप्शन आपका सही रहेगा। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है कि बूंदी जिले में स्थित पहाड़ियों को क्या बोलते हैं? जो बूंदी की पहाड़ियां उसे क्या बोलते हैं? गिरवा की पहाड़ियां, मगरा पहाड़ियां, डोरा पर्वत या दोस्तों आड़ा वाला पर्वत। बताओ भाई बूंदी की अगर बात करें कि बूंदी की पहाड़ियां हैं उसे क्या बोलते हैं, आपसे पूछे एग्जाम में, तो बताओ बूंदी की पहाड़ियों को दोस्तों क्या बोलते हैं? अरे दोस्तों आड़ा वाला पर्वत बोलते हैं। बूंदी की पहाड़ियों को दोस्तों क्या बोलते हैं? उन्हें दोस्तों आड़ा वाला पर्वत बोलते हैं, ठीक है। और मगरा आपकी उदयपुर की है। मगरा कहाँ की है? उदयपुर की विद्यार्थियों है। और आड़ा वाला पर्वत वो आपका बूंदी में, कहाँ पर है? बूंदी में है, ठीक है। ध्यान में रखना, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका राइट है। यहाँ पर कौन सा ऑप्शन आपका राइट है दोस्तों? डी ऑप्शन आपका राइट है। अगला बताओ चलो क्या पूछा है, सिरोही जिले में तीव्र ढाल युक्त उबड़ खाबड़ जो पहाड़ियां है उसे क्या बोलते हैं?
पहली बात सिरोही की बात हो रही है। सिरोही के दोस्तों उबड़ खाबड़ है ना, तीव्र ढालू जो पहाड़ियां हैं उस दोस्तों स्थानीय भाषा में क्या बोलते हैं? गिरवा, भाखर, बोराट या थली, तो उसे भाकर बोलते हैं, ठीक है ना। सिरोही की पहाड़ियों को दोस्तों क्या कहते हैं? सिरोही की पहाड़ियों को भाकर कहते हैं। बी ऑप्शन आपका राइट है, ठीक है, यहाँ पर बी ऑप्शन आपका राइट रहेगा। निम्नलिखित में से कौन सा पठार माउंट आबू पर्वत स्थल से आठ किलोमीटर दूर गुरु शिखर की चोटी है जो सबसे नीचे है, मतलब गुरु शिखर चोटी के नीचे स्थित है, ठीक है। बोराट का पठार, मैसा का पठार, उड़िया का पठार है आपका दखन का पठार। अब देखो गुरु शिखर की बात करें दोस्तों, तो गुरु शिखर के दोस्तों नीचे जो पहाड़ी है उसे क्या बोलते हैं, या जो पठार है उसे क्या बोलते हैं, आपको कमेंट करना है। तो गुरु शिखर के नीचे वाला जो पठार है उसे किस नाम से जानते हैं दोस्तों? बिल्कुल उसे क्या बोलते हैं, उड़िया का पठार बोलते हैं। उसे क्या बोलते हैं? उड़िया का पठार बोलते हैं। और ये पठार क्या है आपका? राजस्थान का सबसे ऊंचा पठार है। ये क्या है? राजस्थान का सबसे ऊंचा पठार है। सर्वोच्च पठार कौन सा है? वो आपका बिल्कुल उड़िया का पठार है। कहाँ पर है? सिरोही में गुरु शिखर के जस्ट नीचे, ठीक है। सी ऑप्शन आपका राइट रहेगा। अगला बताओ, भैंसरोडगढ़ से बिजोलिया के मध्य जो पठार है उसे क्या बोलते हैं? देखो ये आपका भैंसरोडगढ़ है दोस्तों, भैंसरोडगढ़ से लेकर बिजोलिया के बीच, भैंसरोडगढ़ से लेकर बिजोलिया के बीच में जो पठार है ना, जो पठारी भाग है, उसे किस नाम से जानते हैं आपको कमेंट करना है। ऊपर माल का पठार, मैसा का पठार, उड़िया का पठार है आपका बोराट का पठार। फटाफट कमेंट कीजिए दोस्तों। तो देखो आपका मैसा का पठार आपका चित्तौड़ में है विद्यार्थियों, ये कहाँ पर है? ये आपका चित्तौड़ में है। उड़िया का पठार आपका सिरोही में अभी बात की थी, सर्वोच्च पठार है, ठीक है। और आपका ऊपर माल का पठार है वो कहाँ पर है? ये आपका भैंसरोडगढ़ से लेकर बिजोलिया के बीच में है। ये ऑप्शन आपका राइट है। जो भी ऑप्शन है कमेंट कर रहा है, ये ऑप्शन आपका सही रहेगा, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़े, एक बार सभी क्लास को लाइक और शेयर कर दे। क्लास को क्या करें, एक बार सभी लाइक और शेयर जरूर कीजिए। अगला सवाल आपके सामने, लसाड़े का पठार है, ये राजस्थान के किस जिले में है? देखो लसाड़िया के पठार की बात करें तो बताओ लसाड़िया का पठार कहाँ पर है आपका? उदयपुर में, जैसलमेर में, कोटा में, गंगानगर। बताओ लसाड़िया का पठार कहाँ पर है आपका? लसाड़िया का पठार आपका उदयपुर में। कहाँ पर है दोस्तों लसाड़िया का पठार? उदयपुर में है। मतलब ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। कौन सा ऑप्शन आपका सही है? बी ऑप्शन आपका सही रहेगा। अगला सवाल, छप्पन बेचिन निम्नलिखित में से राजस्थान के किस आपका भौतिक है, ठीक है, किस भौतिक प्रदेश का भाग है? बताओ भाई, छप्पन बेसिन है ना, ये किस भौतिक प्रदेश का भाग है आपको बताना है। तो छप्पन बेसिन दोस्तों आपके बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़ और प्रतापगढ़ का भाग है, ठीक है, ध्यान रखना। सी ऑप्शन आपका राइट है। यहाँ पर भूगोल का काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला सवाल आपसे पूछा है, हाड़ौती पठार राज्य के कौन से संभाग में? देखो हाड़ौती का पठार है, इसका संभाग पूछा है, जिला नहीं पूछा। क्या पूछा? ये किस संभाग में आता है वो आपको बताना है। अजमेर संभाग में है, बीकानेर में, जयपुर में, कोटा में। बताओ।
हाड़ौती का पठार किस संभाग में है दोस्तों? आपका कोटा संभाग में आता है हाड़ौती का पठार। ये किस संभाग में है दोस्तों? कोटा संभाग में आता है हाड़ौती का पठार, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या रहेगा? डी आपका सही है। कौन सा ऑप्शन आपका राइट रहेगा? D option. अगला सवाल, राजस्थान का एकमात्र स्थलीय उल्कापिंड प्रहार केंद्र एम आई सी स्थित है। एम आई सी कहां पर आपका कमेंट करना है। एम आई सी वो कहां पर है आपका? यह आपका दोस्तों रामगढ़ बारह में। कहां पर है? रामगढ़ बारह में है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। लीजिए अगला सवाल आपके सामने आ चुका है, मुकुंदरा की पहाड़ियां कहां पर है? भूगोल का काफी अच्छा क्वेश्चन है। मुकुंदरा पहाड़ियों से पूछा है कि मुकुंदरा की पहाड़ियां कहां पर है आपकी? हाड़ौती पठार में है, बोराट के पठार में है, अरावली की पहाड़ियों में या दोस्तों छप्पन के मैदान में? बताओ भाई, मुकुंदरा की पहाड़ियां कहां पर पूछे आपसे एग्जाम में? तो मुकुंदरा पहाड़ियां आपके हाड़ौती के पठार में। कहां पर दोस्तों? बिल्कुल आपके मुकुंदरा पहाड़ियां हाड़ौती के पठार में विद्यार्थियों हैं, ठीक है। ध्यान रखना, काफी अच्छा काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कोटा झालावाड़ में फैली हुई आपको पता ही होगा ये। आगे बढ़े, अगला बताओ, निम्नलिखित में से राजस्थान की सबसे लंबी नदी कौन सी है? राजस्थान की पूछे आपसे एग्जाम में कि राजस्थान की सबसे लंबी नदी कौन सी, तो फटाफट कमेंट करना है कि कौन सी है। लूणी है, चंबल है, माही और घग्गर है। फटाफट कमेंट कीजिए। राजस्थान की सबसे लंबी नदी कौन सी है? वो आपकी चंबल है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। चंबल क्या है दोस्तों? आपकी राजस्थान की सबसे लंबी नदी है। क्या है दोस्तों राजस्थान की सबसे लंबी नदी? वो कौन सी है? वो आपकी चंबल है विद्यार्थी, ठीक है, ध्यान में रखना। आगे बढ़े, अगला बताओ, राजस्थान की कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार पार करती है? अब देखो कर्क रेखा कहां से गुजरती है? ये बांसवाड़ा डूंगरपुर से। ये कहां से गुजरती है दोस्तों आपकी? बांसवाड़ा और डूंगरपुर से गुजरती है। कहां से गुजरती है? बांसवाड़ा डूंगरपुर से दोस्तों, ठीक है। और दोस्तों आपको बताना है कि राजस्थान की कौन सी नदी है ना कर्क रेखा को दो बार पार करती है? चंबल, बनास, माही या लूणी। अब देखो जिले आगे आपके बांसवाड़ा डूंगरपुर, इन जिलों में कौन सी दोस्तों नदी गुजरती है? तो वो आपकी कौन सी होगी? माही गुजरती है। और दोस्तों माही क्या करती है? कर्क रेखा को दो बार पार करती है। कितने बार दोस्तों पार करती है? दो बार पार करती है, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर क्या रहेगा? माही रहेगा। माही क्या है दोस्तों आपकी? कांठल व वागड़ की गंगा है। ये क्या है दोस्तों? कांठल और कांठल और वागड़, कांठल और वागड़ की गंगा है। कौन दोस्तों? वो आपकी माही नदी, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही रहेगा। अगला सवाल है, राजस्थान के कौन से कस्बे का धरातल स्तर उसके पास की नदी के पेटे से भी नीचे है? अब देखो आपके जैसे ये कोई शहर है, ये क्या है? कोई भी शहर है और पास में क्या है? पास में कोई नदी निकलती है, ठीक है। और जो शहर का दोस्तों जो धरातल है, कस्बे का जो धरातल होता है ना, वो इस नदी के धरातल से भी नीचे है, ठीक है। पाली, हनुमानगढ़ जंक्शन, टोंक या बालोतरा, तो वो शहर आपका कौन सा होगा? वो शहर आपका हो जाएगा बालोतरा। देखो बालोतरा में आपकी लूणी, लूणी कहाँ से निकलती? बालोतरा में आपकी आती है लूणी। लूणी के अगर दोस्तों अपन यहाँ पर अगर पेटे की बात करें ना, तो इस पेटे से भी नीचे है वो धरातल किसका है? वो बालोतरा शहर का है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। कौन सा ऑप्शन आपका राइट है? D option. अगला सवाल आपके सामने आ चुका है कि निम्न में से कौन सी नदी अपना संपूर्ण प्रवाह राजस्थान में ही सीमित करती है? मतलब जो अपना प्रवाह है वो ओनली फॉर राजस्थान में, बाहर से नहीं है। बनास, चंबल, लूणी या माई। अब फटाफट कमेंट कीजिए कि संपूर्ण प्रवाह कहाँ पर करती है? ओनली फॉर राजस्थान में करती है, तो वो आपकी बनास है। यहाँ से प्रश्न आता है पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली, आपसे पूछे एग्जाम में पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली, राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? वो आपकी बनास है। सबसे लंबी नदी कौन सी है दोस्तों आपकी? सबसे लंबी नदी कौन सी है? वो आपकी बनास है। अगर यहाँ पर पूर्णतः आगे आए तो तो आएगी बनास, अगर सिंपल पूछ ले राजस्थान की सबसे लंबी नदी है तो वो आपकी कौन सी होगी? तो चंबल होगी, ठीक है। दोनों में ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट है, बनास। अगला बताओ, चूलिया जलप्रपात है ये किस नदी पर बनाया गया है? देखो अगर चूलिया जलप्रपात की बात करें तो बताओ ये किस नदी पर है, आपको कमेंट करना कि किस नदी पर आपका बनाया गया है। चंबल नदी पर है, बनास पर है, साबरमती पर है, घग्गर पर है। फटाफट कमेंट करेंगे साथियों कौन सा ऑप्शन आपका राइट है। तो ये बिल्कुल आपका चूलिया जलप्रपात है चंबल नदी पर है। किस नदी पर है दोस्तों आपका? ये चंबल नदी पर बनाया गया है। ये ऑप्शन आपका राइट है। आप में से जो भी ऑप्शन है कमेंट कर रहा है सही रहेगा। अगला सवाल आपके सामने, भीमलत जलप्रपात कहाँ पर बताओ भाई आपका भीमलत जलप्रपात है ये कहाँ पर है आपका? मैनाल नदी पर है, मांगली पर है, बेड़स पर है या दोस्तों आपके चंबल पर है? बताओ साथियों। बिल्कुल आपका भीमलत का पूछे तो यहाँ पर आपका ये मांगली पर है। किस पर है दोस्तों आपका? मांगली नदी पर है। बी ऑप्शन आपका सही रहेगा। और मांगली नदी पर किस जिले में आता है? ये आपका बूंदी में। कहाँ पर है? मांगली नदी पर बूंदी में विद्यार्थियों है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही रहेगा। लीजिए अगला सवाल आपके सामने आ चुका है। एक बार सभी क्लास को लाइक कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे, ठीक है। अगर आपका भी सपना है टीचर बनना और दोस्तों आपका टारगेट है Bstc एग्जाम 2025, तो आप सब्सक्राइब कर लो, यहाँ पर आपको संपूर्ण तैयारी करवाई जाएगी, ठीक है। अगला सवाल पूछा है, नदियां जो अपना जल सांभर झील में गिराती है, इनमें से कौन कौन सी नदियां जो क्या है अपना जल सांभर में गिराती है? साबरमती, चाप, रूपनगढ़ या मेडा? फटाफट कमेंट कर दो एक बार। तो देखो यहाँ पर एक तो कौन सी होगी, एक तो रूपनगढ़ है और एक मेडा है, मतलब तीन और चार, तीन और चार बताओ किसमें है? तीन और चार ऑप्शन बी में, तो यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही है, ठीक है। लीजिए अगला सवाल आपके सामने कि निम्न में से कौन सी नदी तोरावटी बेसिन में प्रवाहित होती है? बताओ भाई इनमें से कौन सी नदी आपकी कहां पर बहती है? तोरावटी बेसिन में प्रवाहित होती है, ठीक है। कांकनी, कांतली, बाण गंगा या गंभीरी? फटाफट कमेंट कर दो एक बार।
सभी विद्यार्थी एक साथ कमेंट कीजिए कि निम्न में से कौन सी नदी आपकी तोरावाटी में प्रवाहित होती है। तो तोरावाटी की नदी कौन सी है? वो आपकी कांतली है। कौन सी है दोस्तों आपकी? वो वो आपकी हो जाएगी कांतली। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। कौन सा ऑप्शन आपका राइट रहेगा? बी ऑप्शन आपका राइट रहेगा। ठीक है, अगला सवाल आपके सामने मिलान करनी, क्या करनी है आपको यहाँ पर? सुम्मिलित करना है, नदियों का नाम है और उद्गम स्थल है कि भाई किस नदी का उद्गम है, वो कहाँ से होता है। ठीक है, तो देखो अगर लूणी के उद्गम की बात करें तो बच्चे बच्चे को पता है लूणी का उद्गम कहाँ से होता है। लूणी का दोस्तों उद्गम कहाँ से होता है? अजमेर के नागपाड़ से होता है। लिखो यहाँ पर तीन, लिख दिया तीन। उसके बाद दोस्तों अगर बेड़स की बात करें कि बेड़स का उद्गम कहाँ से होता है, तो गोकुंदा की पहाड़ियों से होता है। लिखो एक। उसके बाद सोम की बात करें कि सोम का उद्गम कहाँ से होता है, तो आपका होता है बीचा मेढ़ा की पहाड़ियों से और माई का विंध्याचल पहाड़ियों से। ठीक है, तो मतलब यहाँ पर हो जाएगा आपका इकतालीस, इकतीस, बयालीस, इकतीस बयालीस ऑप्शन नंबर बी में है, बी ऑप्शन आपका सही है। ठीक है, अगला सवाल आपके सामने आ चुका है दोस्तों, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि खारी का उद्गम राजसमंद जिले के उत्तर में स्थित है। ठीक है ना, तो दोस्तों बताना है कि खारी नदी है, इसका दोस्तों उद्गम है कहाँ पर है? राजसमंद जिले के दोस्तों उत्तर पश्चिम में स्थित है। तो गांव की पहाड़ियों से, किस गांव से होता है? अरना से, बागोता से, बापणी से या दोस्तों आपके बिजराल से। ठीक है, तो यहाँ पर सिंपल क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको लिखना बिजराल। खाली जगह में क्या लिखना है? यहाँ पर आपको लिखना है बिजराल। तब क्या बन जाएगा प्रश्न पूरा कि खारी नदी का उद्गम राजसमंद जिले के उत्तर में स्थित बिजराल की गांव की पहाड़ियों से होता है। ये बिल्कुल राइट बात है, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट, डी ऑप्शन आपका राइट है बिजराल। ठीक है, अगला सवाल आपके सामने आ चुका विद्यार्थियों, निम्नलिखित में से अरब सागरीय अपवाह तंत्र का उदाहरण है। इनमें से दोस्तों कौन कौन सा नदी है, क्या है? अरब सागरीय अपवाह तंत्र का उदाहरण है। ठीक है, अपना टारगेट अपन क्या करेंगे दोस्तों, पूरे 500 क्वेश्चन करवाने वाला हूँ और डेली क्लास आएगी। ठीक है ना, क्लास पे अपन डेली 50-50 क्वेश्चन करेंगे, यानी आपकी 20 क्लास से आ जाएगी, अपन पूरा कर लेंगे। ठीक है ना, तो आपको क्लास को डेली ज्वाइन करना है। अगर आपका भी टारगेट है टीचर बनना तो इस क्लास को मिस मत करना। ठीक है, अब बताओ यहाँ पर कौन सा ऑप्शन आपका राइट है विद्यार्थियों, फटाफट कमेंट कीजिए कि इनमें से कौन सा आपका अरब सागरी का उदाहरण है। तो वो आपकी जोजड़ी, बाड़ी और जवाई। ठीक है, ऑप्शन डी आपका सही रहेगा। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है, राजेंद्र सिंह निम्नलिखित में से किस संस्था के संस्थापक हैं? राजेंद्र सिंह की बात करें दोस्तों, है ना, ये इनमें से किस संस्थान के संस्थापक हैं वो आपको बताना है। तो देखो राजेंद्र सिंह का नाम दोस्तों आता है किसमें आता है? तरुण भारत संघ में आता है। इसके संस्थापक कौन है? तो वो आपके राजेंद्र सिंह है। कौन है दोस्तों आपके? राजेंद्र सिंह। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही रहेगा। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है कि किस झील का निर्माण अठारह सौ इक्यानवे, अठारह सौ इक्यानवे बानवे के दौरान अकाल रात कार्यों के लिए करवाया गया था? तो राजसमंद झील, फतेह सागर झील, फॉय सागर झील या नक्की झील। देखो नक्की झील क्या है, थोड़ी ऊंची है।
ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी सर्वाधिक? वो आपकी नक्की झील है। और नक्की झील कहाँ पर है? ये आपकी माउंट आबू सिरोही में। ठीक है दोस्तों, अब आप कमेंट करेंगे कि किस झील का निर्माण दोस्तों अठारह सौ इक्यानवे बानवे में अकाल राहत कार्य के तहत करवाया गया था। तो वो झील कौन सी है दोस्तों आपकी? वो झील है फॉय सागर झील। कौन सी होगी आपकी? फॉय सागर झील। और ये फॉय सागर झील कहाँ पर है? ये आपकी अजमेर में। फॉय सागर कहाँ पर है? अजमेर में। ठीक है, सी ऑप्शन आपका राइट रहेगा। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है, राजसमंद झील का निर्माण महाराणा राजसिंह ने कब करवाया था? देखो राजसमंद झील का निर्माण राजसिंह ने करवाया था, बताओ कब करवाया था? बिल्कुल 1680 में, सोलह सौ बानवे में, एक हजार इकतीस में या दोस्तों सोलह सौ अड़तालीस में। तो देखो राजसमंद झील का निर्माण दोस्तों आपका 1680 में कब करवाया गया था? 1680 में करवाया गया था। ठीक है, बिल्कुल 1680 ईस्वी में करवाया गया था। ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है विद्यार्थियों, पुष्कर झील कितने घाटों से घिरी हुई है? पुष्कर झील आपकी अजमेर में है विद्यार्थियों। कहाँ पर है? अजमेर में है। ठीक है ना, ये झील है कितने घाटों से घिरी हुई है? बयालीस, छियालीस, बावन या आपके अट्ठावन। तो देखो पुष्कर झील है ये कितने घाटों से घिरी हुई है? ये बावन घाटों से, ये बावन घाटों से क्या है आपकी घिरी हुई झील है विद्यार्थियों। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। कौन सा ऑप्शन आपका राइट रहेगा? डी ऑप्शन आपका राइट रहेगा। अगला सवाल, आना सागर झील का निर्माण किसने करवाया था? आना सागर झील आपकी अजमेर में। ये झील कहाँ पर है आपके दोस्तों? बिल्कुल अजमेर में है। कहाँ पर है आना सागर? अजमेर में। इसका निर्माण आपसे पूछा है किसने करवाया था? आनाजी चौहान ने, पृथ्वीराज चौहान ने, शाहजहां ने या जहांगीर ने? तो देखो नाम से स्पष्ट है, आना सागर झील का निर्माण आनाजी चौहान ने। किसने करवाया था? आनाजी चौहान ने करवाया था। ये ऑप्शन आपका राइट रहेगा। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है दोस्तों, बालसमंद झील और कायलाना झील है राजस्थान के किस जिले में? अब देखो दो जिले हैं आपकी, फर्स्ट आपकी बालसमंद है और सेकंड कायलाना है। ये दोनों कहाँ पर है आपकी? जैसलमेर में, बाड़मेर में, जोधपुर में, उदयपुर में। तो देखो दोनों के दोनों जिले कहाँ पर हैं? बिल्कुल दोनों के दोनों जिले आपके जोधपुर में। कहाँ पर है? जोधपुर में। सी ऑप्शन आपका राइट रहेगा। अगला सवाल, राजस्थान की किस प्राचीन झील पर नटने का चबूतरा निर्मित है? नटने के चबूतरा की अगर बात करें, बड़ा फेमस है, यहाँ से प्रश्न भी आता है एग्जाम में, ठीक है ना, प्रश्न भी यहाँ से आता है कि नटने का चबूतरा किस झील पर है? तो ये पिछोला झील पर है। पिछोला झील कहाँ पर है? ये आपकी उदयपुर में। कहाँ पर है? उदयपुर में विद्यार्थियों। यहाँ पर क्या है? नटने का चबूतरा बना हुआ है। ये ऑप्शन आपका राइट रहेगा, ठीक है। लीजिए अगला सवाल आपके सामने, राजस्थान की किस झील पर रामसर आर्द्र भूमि सूची में शामिल की गई है? इनमें से दोस्तों बताना कि झील को क्या है रामसर आर्द्र भूमि में शामिल किया गया है, वो झील कौन सी? पिछोला, जयसमंद, सांभर या नक्की झील। तो यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर अगर सही उत्तर की बात करें तो वो कौन सा होगा? फटाफट कमेंट कीजिए, बिल्कुल फटाफट सभी साथी कमेंट कीजिए। तो यहाँ पर देखो सांभर की बात करें, सांभर की, यहाँ पर झील को दोस्तों क्या है, रामसर आर्द्र भूमि में शामिल किया गया है। सी ऑप्शन आपका राइट है, ठीक है, सी ऑप्शन आपका राइट रहेगा। यहाँ पर मैंने आपको 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा दिए, अपने सीरीज पूरी 500 इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की है, और भी क्लास आती रहेगी। अगर आपने अभी तक आरपी स्टडी ऐप से कोर्स नहीं लिया है तो आप क्या करें विद्यार्थियों, कोर्स बिल्कुल तैयार है Bstc 2025 का, तो वहां से आप कोर्स बाय कर सकते हो। अभी से आप तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, तब जाके कहीं ना कहीं दोस्तों आप क्या Bstc में 500 पार कर पाओगे, ठीक है। इस बार अपना टारगेट है 500 पार, क्योंकि कट ऑफ 2024 की कट ऑफ बहुत तगड़ी रही है, ठीक है। इस तरीके से आपको पढ़ाई करनी है। 2024 की कट ऑफ को देख लो एक बार, ठीक है। पेपर भी अच्छा आता है और सारे प्रश्न हमारे कॉपी बहुत आपने देख लिया होगा, इसलिए तैयारी में लग जाओ विद्यार्थियों। कोर्स ले लो आरपी स्टडी से, और इस क्लास की पीडीएफ मिलेगी हमारे टेलीग्राम पर, ठीक है विद्यार्थियों। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। कमेंट कीजिए क्लास कैसे लगी। जय हिंद, जय भारत।